नमस्कार दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो कि फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन में BALKRISHNA industries में 2.16 परसेंटेज की तेज़ी आई थी। पर अगर हम इस शेयर का वन ईयर हाई प्राइस देखें तो उसके बाद आज वन मंथ से ज़्यादा हो गया है, पर फिर भी ये शेयर 15 परसेंट नेगेटिव में ही चल रहा है। तो आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं कि हमें क्या अभी इस शेयर को बाय करना चाहिए और इस शेयर के शॉर्ट टर्म में टारगेट्स और स्टॉप लॉस क्या रहेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इस video is only for educational purpose, read the disclaimer carefully. आइए अब हम सबसे पहले BALKRISHNA industries share के सपोर्ट ट्रेंड लाइन और सपोर्ट लेवल्स को देख लेते हैं। तो अगर हम इस शेयर के सपोर्ट ट्रेंड लाइन को देखें तो यहाँ पर आप ये वाला जो लाइन देख सकते हो, ये लाइन इस शेयर के लिए एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट सपोर्ट का काम कर रहा है, क्योंकि यहाँ पर आप देखो कि जब इस शेयर में इधर थोड़ी सी गिरावट आई थी तब इस शेयर ने इसी लाइन पे सपोर्ट लिया था। उसके बाद इधर फर्स्ट टाइम, इधर सेकंड टाइम, इधर थर्ड टाइम, इधर फोर्थ टाइम, इधर फिफ्थ टाइम और इधर सिक्स टाइम, मतलब फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन में भी इस शेयर ने इसी लाइन पे सपोर्ट लिया और उसके बाद ही इस शेयर में तेज़ी देखने को मिली। तो सिक्स टाइम्स, छः बार इस शेयर ने इसी लाइन पे सपोर्ट लिया है। तो आप समझ सकते हो कि ये ट्रेंड लाइन इस शेयर के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम कर रही है। और अभी हम करंटली देखें तो ये शेयर एकदम इस वाले ट्रेंड लाइन के नज़दीक में आ गया है। आइए अब हम इस शेयर के इम्पोर्टेंट सपोर्ट लेवल्स को देख लेते हैं। ये तो हो गया सपोर्ट ट्रेंड लाइन, पर अगर हम इस शेयर के सपोर्ट लेवल की बात करें, पर उससे पहले मैं ये इसको हटा देता हूँ तो आपको कन्फ्यूजन ना हो। तो अगर हम इस शेयर के सपोर्ट लेवल की बात करें तो 1528 का लेवल इस शेयर के लिए एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम कर रहा है। और ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हो पहले ये शेयर इस जोन में रेजिस्टेंस फेस करता था, पर उसके बाद जब इस शेयर ने ये लेवल को तोड़ा और उसके बाद जब गिरावट आई तब इस शेयर ने इसी लेवल पर सपोर्ट लिया और ऐसा इस शेयर ने मल्टी टाइम किया है। फर्स्ट टाइम इधर, सेकंड टाइम इधर और फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन में भी इस शेयर ने इसी लाइन पे सपोर्ट लिया। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि जब भी इस शेयर में सेलिंग प्रेशर आता है, मतलब जब भी इस शेयर में बेयर्स एक्टिव हो जाते हैं तब ये शेयर का प्राइस नीचे तो आता है, पर इस जोन में ये शेयर सपोर्ट लेता है और उसके बाद इस शेयर में तेज़ी आ जाती है। तो जब तक ये शेयर इस वाले प्राइस के ऊपर में टिका हुआ है तब तक इस शेयर में कोई बड़ी गिरावट नहीं आ सकती। आइए अब हम इस शेयर के इम्पॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल्स को देख लेते हैं। अगर हम इस शेयर के रेजिस्टेंस लेवल्स की बात करें तो इस शेयर में एक बहुत इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है और वो है 1648 का लेवल। और ये इतना इम्पोर्टेंट क्यों है? क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हो इस शेयर में एक अच्छी खासी अप ट्रेंड चालू थी। यहाँ पर मैंने वन आवर का चार्ट ओपन किया है, यहाँ पर आप देख सकते हो।
पर इस शेयर का प्राइस जैसे ही इस वाले लेवल पर पहुंचा, उसके बाद इस शेयर में गिरावट आ गई और वापस जब तेज़ी आई तभी भी इस शेयर ने इसी सेम रेजिस्टेंस लेवल पर दो बार इधर रेजिस्टेंस फेस किया। तो अगर हम टोटल देखें तो टोटल थ्री टाइम्स इस शेयर ने इसी लेवल पर रेजिस्टेंस फेस किया है। तो हम कह सकते हैं इस शेयर में धमाकेदार तेज़ी तब भी आएगी जब ये शेयर 1648 का लेवल क्लोजिंग बेसिस पे ब्रेक करता है। तो आइए अब हम देख लेते हैं कि क्या हमें इस शेयर को बाय करना चाहिए या sell करना चाहिए। तो दोस्तों, अगर हम बात करें कि हमें इस शेयर को भी बाय करना चाहिए या sell करना चाहिए, तो आप इस शेयर को अभी बाय कर सकते हो। और उसके पीछे का मेरा एक इंपॉर्टेंट रीज़न है कि ये शेयर एकदम अपने सपोर्ट के नज़दीक आ गया है और यहाँ से इस शेयर में एक अच्छी तेज़ी भी आ सकती है। फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन में भी हमने देखा था कि इस शेयर में स्टार्टिंग में गिरावट आई, पर जैसे ही शेयर ने अपने सपोर्ट को टच किया तो उसके बाद इस शेयर में एक अच्छी तेज़ी आ गई। और अगर हम इस शेयर के टारगेट की बात करें तो शॉर्ट टर्म में ये शेयर 1900 टू 2000 तक के टारगेट्स आराम से अचीव कर सकता है। और अगर दोस्तों हम इस शेयर में स्टॉप लॉस की बात करें तो यहाँ पर जो आपका स्टॉप लॉस रहेगा वो रहेगा 1500 रुपीज़ का क्लोजिंग बेसिस पे। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। और दोस्तों, इस शेयर में मेरी कोई भी बाय sell या होल्ड की सलाह नहीं है। आप कुछ भी डिसीजन लेते हो तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से पहले कंसल्ट करें। धन्यवाद।